हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों SGPGI के जितने भी उम्मीदवार हैं जिनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी है और जिन कैंडिडेट का मेरिट में नाम नहीं आया है, उनके यहाँ पर दो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो है कॉमन कमेंट यहाँ पर देखने को मिले हैं। और दोस्तों, दोनों कमेंट उम्मीदवारों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और दोनों ही अपडेट से उम्मीदवारों को काफ़ी ज़्यादा होप भी है। इसलिए लगातार उम्मीदवार जो है हमारे चैनल के माध्यम से वो अपडेट जाना चाहते हैं कि क्या इस वैकेंसी के अंदर SGPGI के अंदर इस रियली इस चीज़ के लिए क्या कोई और जो नई अपडेट आ सकती है या नहीं आ सकती है। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों Waitinglist को लेकर, क्योंकि दोस्तों इस वैकेंसी के अंदर क्या Waitinglist जारी होगी या नहीं होगी, क्या इस वैकेंसी के लिए उम्मीदवारों को वेटिंग के लिए इंतज़ार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और साथ ही दोस्तों जितनी भी कैंडिडेटों का यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, क्योंकि उन्नीस छः दो हज़ार तेईस तक आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ली गई थी, अगर उसके अंदर कोई डॉक्यूमेंट्स ना अटैच होने के कारण क्या रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा उम्मीदवारों को टाइम दिया गया है या नहीं दिया गया है, उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अभी के उम्मीदवारों के लिए है जिनके कोई डॉक्यूमेंट या मिस्टेक हो चुके हैं या किसी भी कारण से वो मिस हो चुके हैं, तो उसके लिए यहाँ पर आयोग द्वारा आप सभी के लिए सात दिन का टाइम दिया गया है। और दोस्तों यह वीडियो मैं चौबीस तारीख को इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि वो अपडेट उम्मीदवारों तक पहुँच सके जिनकी भी त्रुटि हो चुकी है। और अगर किसी कारण उम्मीदवार उस जो उस सेंटर पर जहां उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहे थे उस जगह तक, उस प्लेस तक नहीं पहुंच सके हैं, तो उन्हें भी यहाँ पर सात दिन का टाइम था उनके पास जहाँ पर ये कर सकते थे, क्योंकि उन्नीस छः दो हज़ार तेईस तक आप सभी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराए गए। उसके बाद आयोग द्वारा नोटिस जारी की, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या टेलीग्राम से भी आप ले सकते हैं study zone slash S Z पर, और टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। तो वहाँ से भी आप उस यहाँ पर डॉक्यूमेंट को जाकर सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें आप सभी को सात दिन का एक्स्ट्रा टाइम दिया गया था, यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो छब्बीस तक आप फाइनली दोस्तों यहाँ तक यहाँ तक कि जो परसों तक आप कर सकते हैं। तो जिनके भी डॉक्यूमेंट छूटे हुए हैं या जिनके कुछ भी एरर हैं, तो वहाँ पर वो एरर को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो उम्मीदवारों का मेरिट में नाम नहीं आया है, क्योंकि कई लोगों का कहना है कि एक नंबर या आधे नंबर के लिए हमारे मेरिट में सिलेक्शन नहीं हो पाए, क्या वेटिंग जारी होगा या नहीं जारी होगा। क्योंकि दोस्तों इस वैकेंसी के अंदर जितने भी कैंडिडेटों को मेरिट के अंदर लिया गया है वो ऑलमोस्ट इस वैकेंसी के लिए काफ़ी ज़्यादा है, पर दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ ना कुछ त्रुटि पाई जा रही है, जिसको लेकर इस वैकेंसी के अंदर बहुत ही दोस्तों कम चांसेस है कि उम्मीदवारों को दोबारा बुलाया जाएगा डीवी के लिए, क्योंकि एक्स्ट्रा टाइम भी उन्हें दिया गया है।
तो इसलिए दोस्तों जो वेटिंग के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, Waitinglist के लिए, तो वो दोस्तों इसके लिए बिल्कुल होप ना रखें, क्योंकि इस वैकेंसी के अंदर वेटिंग आने की संभावना जो रहती है वो बहुत ही ज़्यादा कम रहती है। और इसलिए उम्मीदवारों से आग्रह है कि अपनी आगे की वैकेंसी के लिए वो तैयारी करें अपने लिए, क्योंकि दोस्तों बहुत सारी ऐसी वैकेंसी आई हुई हैं और उसके लिए तैयारी करें। और दोस्तों इस वैकेंसी के अंदर Waitinglist आने की संभावना 90 में से दोस्तों 100 में से 10% की दोस्तों है। अगर दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर कुछ सीटें शेष रहती हैं तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही कम चांसेस है। और जो भी वेटिंग को लेकर अपडेट आएगी वो आप सभी तक जरूर शेयर किया जाएगा। पर दोस्तों आपको इसके लिए होप नहीं रखना है और इसकी नई रिक्रूटमेंट की अपडेट आएगी उसको लिए भी आपको शेयर किया जाएगा। इसलिए दोस्तों जो त्रुटि हुई है उससे आप कुछ न कुछ सीखें और अपनी मेहनत को और भी ज़्यादा मजबूत करें, क्योंकि जब इसकी वैकेंसी आउट होए तो इस बार आपका फाइनली किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का हो। तो दोस्तों वेटिंग के लिए बिल्कुल ही ना सोचें, क्योंकि इसमें बहुत ही कम चांसेस है दोस्तों वेटिंग के लिए। तो क्योंकि इन दोनों चीज़ को लेकर उम्मीदवारों के लगातार कमेंट आ रहे थे जो हमारे चैनल के माध्यम से शेयर किया गया। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद।